Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे solar pond के बारे में कि आखिर में solar pond होता क्या है। फिर डिस्कशन करेंगे इसका construction के बारे में कि आखिर में solar pond कैसे बना होता है, ठीक है। और फाइनली डिस्कशन करेंगे इसका वर्किंग के बारे में कि आखिर में solar pond कैसे काम करता है। स्टूडेंट अगर चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए और अपने दोस्तों के साथ जरूर video शेयर कीजिएगा अगर ये टॉपिक समझ जाते हैं तो। तो चलिए स्टूडेंट, सबसे पहले समझते हैं कि आखिर में solar pond होता क्या है। solar pond को एक तरह का सौर तालाब भी आप इसे बोल सकते हैं, ठीक है। देख सकते हैं मैं नीचे में इसकी डिफिनेशन लिख के बताइए, लिखी हुई क्या है कि solar pond खारे पानी का एक तालाब होता है जो सौर तापीय ऊर्जा को एक जगह इकट्ठा और जमा करके रखता है, जिससे गर्मी और शक्ति का एक अस्थायी स्रोत प्रदान होता है। इसका उपयोग गर्मी या बिजली पैदा करने या उद्योग और कृषि में कम तापमान के अनुप्रयोगों के लिए किया जा सकता है। यह एक साधारण घटना पे काम करता है। मतलब कहने का मतलब है कि solar pond को आप एक तरह का सौर तालाब भी आप इसे बोल सकते हैं, ठीक है। आखिर में ये solar pond होता क्या है, तो खारे पानी का एक तालाब को हम लोग solar pond बोलते हैं, ठीक है। मेन पर्पस होता है ये solar pond का कि यहाँ पे सूर्य के लाइट के सहयोग से अपने अंदर हीट को एब्जॉर्ब करना, सन की लाइट को अपने अंदर एब्जॉर्ब करके इसके अंदर जो खारा पानी है उसे गर्म करना, ठीक है। और गर्म पानी का उपयोग हम लोग बिजली बनाने के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है। और इसका कहीं कहीं उपयोग यहाँ गर्म पानी को रिक्वायरमेंट के हिसाब से भी उपयोग करते हैं, उद्योग में भी इसका उपयोग किया जाता है जो बड़ी मात्रा में गर्म पानी की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो ये एक तरह का ह्यूमन मेड एक तरह का बड़ी सी तालाब होती है जिसके अंदर तीन गो लेयर बनाई जाती है, ठीक है। इसकी जो फर्स्ट जो लेयर होती है जिसे एक तरह का अपर कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, जो फ्रेश वाटर का एक लेयर होता है, ठीक है। ये जो गर्म होती है सन की लाइट के सहयोग से, तो यहाँ पे तीस डिग्री तक गर्म होती है, ठीक है। इसकी जो सेकेंड जो लेयर जैसे इसके नीचे बनाई जाती है, ये जो लेयर होती है ये वाटर का लेयर होती है, ठीक है। जो सेकंड जो लेयर होती है उसको नॉन कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं। ये एक तरह का साल्ट वाटर का लेयर होती है, मतलब कम साल्ट वाटर का एक लेयर इसे बनाया जाता है, जो एक तरह का इंसुलेशन जोन इसे आप इसे बोल सकते हैं, ठीक है। ये गर्म होती है फिर ठंडा होती है, तो ये नॉर्मल हिसाब से यहाँ पर सन की लाइट के सहयोग से गर्म होकर ठंडा होते रहती है, ठीक है। इसकी जो मेन पर्पस वाली जो तीसरी जो लेयर होती है जिसे एक तरह का लोअर कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, या दूसरी भाषा में आप एक इसे एक तरह का स्टोरेज जोन बोल सकते हैं, जो सन की लाइट के सहयोग से 85 डिग्री तक ही गर्म हो जाती है, ठीक है। क्योंकि इसके अंदर जो साल्ट की जो मात्रा होती है बहुत ज़्यादा हाई होती है, ठीक है, जिसे एक तरह का हम लोग सैचुरेटेड जोन भी आप इसे बोल सकते हैं, मतलब एक तरह का, अ, साल्ट वाटर सैचुरेटेड जोन बोलता है, ठीक है। मतलब इसके अंदर इतनी यहाँ पर साल्ट की मात्रा होती है कि इससे ज़्यादा हम लोग साल्ट इसके अंदर नहीं मिला सकते हैं, ठीक है। जो सन की लाइट को अपने अंदर एब्जॉर्ब करके ये बहुत जल्दी हीट हो जाती है, ठीक है। ये हीट होने में कम से कम दो से तीन मंथ लग जाता है ये solar pond के अंदर जो वाटर है, साल्ट वाटर है इसको, ठीक है। तभी जाके ये पूरी तरीके से पानी इसकी गर्म हो जाती है और गर्म पानी का हम लोग उपयोग बिजली बनाने के लिए उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। अगर solar pond की अगर हिस्ट्री के बारे में अगर जानेंगे तो इसकी जो शुरुआत जो की गई थी जुलाई 1987 में गुजरात स्टेट के कच्छ डिस्ट्रिक्ट में की गई थी, जो जिसका यहाँ पे solar pond का जो नाम था भुज solar pond नाम था, ठीक है। यहाँ पे एक विशाल से गड्ढे को खोदी गई, इसके अंदर यहाँ पे तीन गो लेयर का निर्माण किया गया, इसके अंदर खारे पानी को डाला गया और ये सूर्य की लाइट के सहयोग से दो से तीन मंथ के अंदर ये पानी को गर्म करके इसके सहयोग से यहाँ पे गर्म पानी का उपयोग यहाँ पर टरबाइन में भेज के इलेक्ट्रिसिटी को उत्पन्न किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे सोलर जो पॉन्ड की जो यहाँ पे स्थापना की गई थी यहाँ पे गुजरात के स्टेट में की गई थी, ठीक है। यहाँ पे जो ये पानी जो गर्म होती है 85 डिग्री सेल्सियस तक गर्म हो जाती है यहाँ पे सन की लाइट के सहयोग से, ठीक है। अगर इसका रियल व्यू देखिएगा, इसका रियल इमेज देखिएगा तो देख सकते हैं कुछ आपके सामने ऐसा नजर आएगी, ठीक है। ये देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे गुजरात में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। ये जो बनाया जाता है ये समुद्र के किनारे बनाया जाता है, जो यहाँ पे सन की लाइट इसके ऊपर कंटिन्यू पड़ सके, इसके अंदर खारे पानी को फिल कर दी जाती है। इसके अंदर जो गड्ढा की जाती है पाँच फीट से लेके दस फीट के दौरान की जाती है, रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप कितनी बड़ी आप solar pond बनाना चाह रहे हैं, ठीक है। तो चलिए आप समझते हैं इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में कि आखिर में solar pond कैसे बना होता है, आखिर में किस तरह से solar pond को यहाँ पे ह्यूमन मेड के सहयोग से इसे बनाया जाता है, ये चीज़ को समझते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या होती है, solar pond को बनाने के लिए सबसे पहले विशाल सी मैदान की आवश्यकता पड़ती है, एक ज़मीन की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको जिस टाइप के solar pond को बनानी है, कितनी बड़ी बनानी है, ठीक है। खास तौर पे समुद्र के किनारे वाले जगह को इसको चुना जाता है, ठीक है। अब क्या काम कर दिया जाती है, देख सकते हैं इसको एक तरह का क्या बोलेंगे, ग्राउंड सरफेस बोलेंगे, ठीक है। अब इसके अंदर यहाँ पे पाँच फीट तक यहाँ पर गड्ढा को खोदी जाती है, ठीक है। देख सकते हैं किस तरह से गड्ढा को खोद दी गई है। अब क्या काम करते हैं, इसके अंदर तीन को लेयर को बनाया जाता है, ठीक है। सबसे पहली जो लेयर होती है ऊपर वाले लेयर को एक तरह का अपर कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, ठीक है, जिसको आप एक तरह का सरफेस जोन भी आप इसे बोल सकते हैं, जिसके अंदर फ्रेश वाटर को फिल कर दी जाती है, ठीक है। अब क्या होती है, जस्ट इसके नीचे एक और लेयर बनाई जाती है, इसको क्या बोलेंगे, एक तरह का नॉन कन्वेक्टिव जोन बोलेंगे, जिसको आप एक तरह का इंसुलेशन जोन भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर हम लोग लो साल्ट वाटर को फील करते हैं, मतलब एक तरह का जो कम मात्रा में साल्ट वाटर होती है, थोड़ी सी नमकीन पानी होती है, ठीक है। अब क्या काम करते हैं, जस्ट इसके नीचे में हम लोग तीसरी लेयर को बनाते हैं, इसको एक तरह का हम लोग लोअर कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, ठीक है, जिसको आप दूसरी भाषा में स्टोरेज जोन भी आप इसे बोल सकते हैं। इसके अंदर जो साल्ट की जो मात्रा होती है, हाई साल्ट वाटर इसके अंदर बनाया जाता है, मतलब इसके अंदर मिलाया जाता है, ठीक है, जिसको एक तरह का सैचुरेटेड साल्ट वाटर बोलेंगे। मतलब इसके अंदर जो खारे पानी जो बनाया जाता है, इसके अंदर अंदर इतनी ज़्यादा खारे पानी होती है कि उसके बाद इसके अंदर हम लोग खारे पानी को नहीं मिला सकते हैं, जिसको एक तरह सैचुरेटेड साल्ट वाटर हम लोग बोलते हैं, ठीक है। अब क्या होती है, जस्ट इसके नीचे में एक तरह का ब्लैक सरफेस को बनाया जाता है, जो यहाँ पे सन की लाइट को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सके और ये तीसरी जो लेयर है इसको बहुत ज़्यादा हीट कर सके, ठीक है। अब क्या काम करते हैं, ये जो तीसरी जो लेयर है जिसको एक तरह का लोअर कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, इसके अंदर पाइप को एक तरह का बैठाया जाता है, जिसके अंदर हम लोग इसके अंदर कूल वाटर को भी भेज सकते हैं, इसके अंदर एक तरह का जो साल्ट वाटर इसके अंदर भेज सकते हैं, जो ठंडा साल्ट वाटर है, ठीक है। और दूसरी जो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में एक और पाइप होती है जो हॉट वाटर इसके सहयोग से निकाल सके, जब पूरी ज़्यादा गर्म हो सके स्टीम के फॉर्म में हो सके तो इसको निकाल सकते हैं, एक तरह का टरबाइन तक भेज सके और वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी को उत्पन्न किया जा सकता है टरबाइन को घुमाने के बाद, ठीक है। तो इस तरह से इसकी पूरी कंस्ट्रक्शन हो जाती है, ठीक है। तो चलिए आप समझते हैं इसका वर्किंग के बारे में कि आखिर में solar pond कैसे काम करता है, आखिर में किस तरह से सन की लाइट के सहयोग से जो इस तालाब के अंदर जो खारे पानी है उसको गर्म कर दी जाती है और गर्म पानी का उपयोग हम लोग बिजली बनाने के लिए किस तरह से करते हैं, ये चीज़ को समझते हैं, ठीक है। solar pond का कॉन्सेप्ट को समझने से पहले आपको समझना होगा कि नॉर्मल पॉन्ड का कॉन्सेप्ट क्या होता है। जब यहाँ पे एक नॉर्मल तालाब के ऊपर जब सन की लाइट जब दो से तीन मंथ कंटिन्यू पड़ती है तो आखिर में किस तरह से उसके अंदर वाली जो पानी हो गर्म होती है, ऊपर वाली पानी ठंडी होती है, ये चीज़ को समझते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपके सामने ये जो पॉन्ड नज़र आ रही है ये एक तरह का नॉर्मल पॉन्ड है, ठीक है। और इसके अंदर पूरी तरीके से फ्रेश वाटर से फील है, ठीक है। मतलब कोई भी इसके अंदर नमकीन पानी नहीं है, नॉर्मल पानी है, ठीक है। और ये पानी पूरी तरह से ठंडा पानी है, ठीक है। अब क्या होगी, जो सन की जो रेडिएशन है जब दो से तीन मंथ यहाँ पे इस यहाँ पे ये वाटर के ऊपर कंटिन्यू गिरती है तो उसके दौरान क्या होती है, देखिए सबसे पहले क्या होती है, जो सन की जो रेडिएशन है ऊपर वाले लेयर के ऊपर भी गिरेगी और जस्ट इसके नीचे वाले लेयर के ऊपर भी गिरेगी, ठीक है। ऊपर वाली लेयर भी वार्म होगी और जस्ट इसके नीचे वाले लेयर भी एक तरह का वार्म होगी, ठीक है। ऊपर वाली लेयर क्या होगी कि जब वार्म होगी तो इवापोरेट होगी और ऊपर वाली जो पानी है गर्म होकर ऊपर की ओर चले जाएगी, भाप के फॉर्म में चले जाएगी, ठीक है। और पूरी तरीके से फिर पानी क्या होगी, ठंडा हो जाएगी, ठीक है। एक तो पहले से ही ये पानी क्या थी, ठंडा थी, जिसे यानी इसकी डेंसिटी क्या होती है, जब ठंडा पानी होती है उसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, ठीक है, उसकी वेट ज़्यादा होती है, ठीक है। जिसके कारण क्या होती है, ये नीचे की ओर पानी हमारे तालाब के नीचे की ओर बैठी हुई रहती है, ठीक है। जैसे ही सन के रेडिएशन की ओर पड़ती है तो गर्म हो जाती है और इसकी डेंसिटी कम हो जाती है और लाइट के फॉर्म में होने के बाद भाप में उड़ जाती है, ठीक है। तो ऊपर वाली पानी के ऊपर कंटिन्यू सन की जब रेडिएशन पड़ती है तो क्या होगी, गर्म हुई, गर्म होने के बाद इवापोरेट हो गई, इवापोरेट होने के बाद भाप के फॉर्म में हो गई, ऊपर की ओर चली गई, ठीक है, और वापस ही ठंडी हो जाएगी, ठीक है। जब इसके नीचे वाले लेयर के ऊपर जब पड़ेगी तो क्या होगी कि नीचे वाली जो लेयर है पूरी तरीके से गर्म होगी, जो वाटर के जो लेवल है, ठीक है। अब क्या होगी, गर्म होने के बाद ये क्या होगी कि धीरे धीरे क्या होगी कि इसकी जो डेंसिटी है कम हो जाएगी। डेंसिटी जैसे कम होगी नीचे के पानी की, क्योंकि गर्म हो रही है, गर्म होगी तो इसकी डेंसिटी कम होगी, जैसे डेंसिटी कम होगी तो ये लाइट के फॉर्म में हो जाएगी, हल्की हो जाएगी और ये गर्म पानी है ऊपर की ओर चले जाएगी, ठीक है। और ऊपर वाली जो पानी है ठंडी हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इवापोरेट हो गया पहले से, ऊपर वाली जो गर्म पानी उड़ चुकी है तो पूरी तरह से ठंडी होगी, ठीक है। इसकी डेंसिटी क्या होगी कि ज़्यादा हो जाएगी तो ये पानी नीचे की ओर चली जाएगी, ठीक है। फिर वापस वही कन्वेंशन चलेगी, नीचे वाले पानी गर्म होगी, डेंसिटी कम होगी, ऊपर की ओर चली जाएगी, ठीक है, और ऊपर वाले पानी वापस ठंडी होगी और उसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी, नीचे की ओर चली जाएगी, ठीक है। तो यही कन्वेंशन दो से तीन मंथ हमारा नॉर्मल पॉन्ड के ऊपर चलती है, जब सन की रेडिएशन जब गिरती है कंटिन्यू तब, ठीक है। और जिसके कारण क्या होती है कि नॉर्मल पॉन्ड के जो यहाँ पे जो वाटर होती है, नीचे की जो लेवल होती है वो गर्म होती है, जो ऊपर की जो सतह वाली जो पानी होती है वो ठंडी होती है, ठीक है। तो इसी कारण जो मछलियाँ होती है वो हमारा नॉर्मल पॉन्ड में रह पाती है, ठीक है। नीचे के क्योंकि पानी यहाँ गर्म हो जाती है और ऊपर के पानी यहाँ पर ठंडी होती है, एक यहाँ नॉर्मल पॉन्ड में, ठीक है।
चलिए अब समझते हैं solar pond का कॉन्सेप्ट, आखिर में किस तरह से solar pond में आखिर में सन के रेडिएशन के सहयोग से जो साल्ट वाटर है वो गर्म हो जाती है, इतनी ज़्यादा गर्म हो जाती है कि इसका उपयोग हम इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए उपयोग करते हैं solar pond power plant में, ठीक है। ये चीज़ को समझते हैं, ठीक है। ये भी जो कॉन्सेप्ट है बिल्कुल यहाँ पर नॉर्मल पॉन्ड की तरह ही काम करती है, ये चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए जैसे कि मान लीजिए आपके सामने क्या है, एक तरह का solar pond है, ठीक है। अब क्या होती है, इसके देख सकते हैं कि इसके तीन गो लेयर है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या सन की जो रेडिएशन है ऊपर वाले लेयर के ऊपर भी गिरेगी, ठीक है, जो एक तरह का फ्रेश वाटर से पूरी तरह से फील है, जिसको एक तरह का अपर कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, ठीक है। और जो इसके जस्ट लास्ट वाली जो लेयर जिसको लोअर कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, जो सैचुरेटेड साल्ट वाटर से फील है, मतलब पूरी तरह से खारा पानी से फील है, इसके ऊपर भी गिरेगी, ठीक है। ऊपर वाली जो लेयर की जो वाटर है वो भी गर्म होगी और नीचे वाली जो लेयर की जो वाटर है वो भी गर्म होगी, वो भी साथ में ही दो से तीन में जब कंटिन्यू सन की रेडिएशन पड़ेगी तब, ठीक है। अब क्या होगी, ऊपर वाली लेयर क्या होगी, धीरे धीरे क्या होगी कि देख सकते हैं यहाँ पे गर्म होने के बाद उसकी डेंसिटी यहाँ पे कम हो गई और कम होने के बाद ऊपर की ओर लाइट वेट होने के बाद देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे ऊपर वाली लेयर में चली गई, ठीक है। और ऊपर वाली लेयर यहाँ पे वापस ठंडा होकर यहाँ नीचे की ओर चली गई, ठीक है। तो कुछ इस तरह से फर्स्ट वाले लेयर में यहाँ पे नॉर्मल पॉन्ड की तरह काम करता है, ठीक है। गर्म होगी, उसकी डेंसिटी कम होगी, ऊपर की ओर चली जाएगी, ऊपर वाले पानी ठंडा होगी और वापस नीचे की ओर चली जाएगी, ठीक है। तो कुछ ऐसा कन्वेंशन चलता है हमारा एक तरह का फर्स्ट लेयर में, जिसको अपर कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, जो पूरी तरह से फ्रेश वाटर से फील होती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पानी गर्म होगी उसकी डेंसिटी कम होगी और लाइट के फॉर्म में होने के बाद ऊपर की ओर चल जाएगी, ठीक है। जब दो से तीन मंथ ये कंटिन्यूस सन की रेडिएशन से गिरती है फर्स्ट लेयर के ऊपर, तो इसकी जो टेम्परेचर जो चली जाती है नॉर्मली यहाँ पे तीस डिग्री सेल्सियस तक गर्म हो जाती है ऊपर वाली पानी, ठीक है, solar pond में, ठीक है। और जस्ट इसके लास्ट वाली जब लेयर के ऊपर यही कन्वेंशन कम से कम दो से तीन मंथ यहाँ पर सन की रेडिएशन गिरती है तो उसके दौरान क्या होती है ये चीज़ समझते हैं हम, और किस तरह से पूरी तरह से गर्म हो जाती है तीसरी लेयर के वाटर, ठीक है, जिसका उपयोग हम लोग बिजली बनाने के लिए करते हैं, ठीक है। जैसे कि सन की जो रेडिएशन है दो से तीन मंथ में कंटिन्यू तीसरी लेयर के ऊपर गिरती है तो क्या होती है, तो यहाँ पहले से क्या होती है कि ये वाटर है एक तरह का पूरी तरह से नमकीन पानी है, पूरी तरह का सैचुरेटेड साल्ट वाटर है, ठीक है। इतनी ज़्यादा यहाँ पर साल्ट वाटर है कि इसके बाद हम लोग साल्ट वाटर इसमें नहीं मिला सकते हैं कोई भी साल्ट, ठीक है। ऊपर से नीचे में उपयोग किया गया है ब्लैक सरफेस का, जो यहाँ पर सन की रेडिएशन अपने अंदर जल्दी से एब्जॉर्ब कर लेती है। और जो तीसरी वाली जो लेयर है जिसको लोअर कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, जो पूरी तरीके से इसको गर्म कर देती है, ठीक है। जब पूरी तरह से गर्म कर देती है तो क्या होगी, ये जो पहले इसकी जो डेंसिटी थी ज़्यादा थी, क्योंकि इसके अंदर साल्ट की जो मात्रा है ज़्यादा है, जिस कारण ये नीचे वाली जो लेयर में जो वाटर है उसकी डेंसिटी पहले से ज़्यादा होती है, ठीक है। जब सन की रेडिएशन दो से तीन मंथ इसके ऊपर पड़ती है तो क्या होती है, इसकी डेंसिटी कम होती है थोड़ी बहुत, ठीक है, थोड़ी बहुत कम होती है, तो ये पानी क्या होती है, नीचे वाले पानी ऊपर की ओर जाने की ओर कोशिश करती है। लेकिन जो तीसरी जो लेयर है जिसको एक इंसुलेशन जोन बोलते हैं, जिसको नॉन कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, तो ये क्या काम करती है, तीसरी जो लेयर है उसकी जो पानी की जो डेंसिटी से कम होती है, गर्म होती है, तो ऊपर की ओर जाने की कोशिश करती है, उसको जाने नहीं देती है, ठीक है। और दूसरी क्या होती है कि इसमें एक तरह का पूरी तरीके से नमक मिलाया हुआ है, तो जिससे क्या होगी, इसकी डेंसिटी कम होने की जगह वो कंटिन्यू बढ़ते ही चली जाती है। बढ़ती है तो इसके कारण क्या होती है, जो पानी है गर्म होकर वापस नीचे की ओर चली जाती है और नीचे नीचे की ओर जाने के बाद वापस नीचे वाले पानी वापस गर्म होती है, ऊपर की ओर चली जाती है, ठीक है। जिसे क्या होती है, जो तीसरी जो लेयर है लोअर कन्वेक्टिव जोन के ऊपर एक परत बन जाती है और यही परत के ऊपर कंटिन्यू यहाँ पे हीट यहाँ पे जनरेट होते रहती है, क्योंकि सन की रेडिएशन कंटिन्यू पड़ रही है और इसके अंदर जो गर्म पानी है और इसके अंदर जो साल्ट वाटर है वो कंटिन्यू गर्म होते जा रही है, ठीक है। जब कंटिन्यू सन की रेडिएशन दो से तीन मिनट पड़ रही है, ठीक है। ऊपर वाली परत में यहाँ पे क्या होगी, कंटिन्यू एक तो हीट यहाँ पर जनरेट होगी और हीट जनरेट होने पर इतनी ज़्यादा पानी गर्म हो जाती है जिसका उपयोग हम लोग जब इसके अंदर कोई भी पाइप लगा देते हैं, जैसे कि ये पाइप लगी हुई है, ये जो पाइप लगी हुई है ऊपर में क्या है कि साल्ट वाटर को भेजने के लिए इसमें होती है, जब जब साल्ट वाटर पूरी तरह से सूख जाती है तो कूल साल्ट वाटर इसके अंदर भेजी जाती है, कूल वाटर को भेजी जाती है, ठीक है। और दूसरी जो पाइप के सहयोग जब पूरी तरह से इसकी लेयर यहाँ पे हीट हो जाती है, जो तीसरी लेयर वाली पूरी तरह से इसकी जो पानी गर्म हो जाती है, तो यहाँ पे हॉट वाटर आउटलेट के सहयोग से ये पानी को निकाला जाता है, इसे बॉयलर के में भेजा जाता है। बॉयलर के सहयोग से क्या होती है, वहाँ पे थोड़ी सी और स्टीम इसके फॉर्म में कर दी जाती है वो पानी को, और स्टीम के फॉर्म करने के बाद उसको टरबाइन में भेजी जाती है, टरबाइन को रोटेशन कराया जाता है और टरबाइन कनेक्ट होती है जनरेटर के साथ, जनरेटर यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर देती है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से solar pond का कॉन्सेप्ट होती है। इस तरह से सन के रेडिएशन के सहयोग से यहाँ पे साल्ट वाटर को गर्म कर दी जाती है और इतनी ज़्यादा सुपर हीट कर दी जाती है कि वो पानी कम से कम 85 डिग्री सेल्सियस से लेकर 90 डिग्री सेल्सियस तक पानी गर्म हो जाती है, जो यहाँ इसकी तीसरी लेयर है जो सैचुरेटेड साल्ट वाटर से फील होती है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से solar pond यहाँ काम करता है। तो मुझे आशा है कि आपको इसके बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू.